घर पे पांच लोग आते हैं और पिस्टल की नोक पे, बंदूक की नोक पे एक नाबालिग लड़की को उठा के जबरन अपने साथ लेके चले जाते हैं।
ओ दस बजे रात में
दस बजे रात में लड़का आया था दो महीने पहले तुम्हारे घर पे, गोली बंदूक लेके आया और क्या जबरदस्ती तुमको उठा के ले गया?
हाँ। हाँ। पहिले पहिले भाभीके नैहरा।
वो लड़का अपनी भाभी के यहाँ तुमको रखाया।
हाँ।
हम्म।
फेर मामू यहाँ।
मतलब दो ढाई महीने तक तुमको घुमाते रहा और दो ढाई महीने तुम्हारे साथ शोषण किया, गलत काम किया।
हाँ।
खुल के बताओ।
एक महीना।
एक महीना, एक महीना, और उसके बाद भी थाना पुलिस को एक्शन नहीं लिया।
हाँ। हाँ। नहीं।
तुम्हारे साथ एक महीना जो शोषण हुआ, ये सब बात तुम कोर्ट में जज के सामने कही हो?
नहीं।
नहीं कही हो? तो नहीं, तुमसे पूछा भी नहीं कोर्ट में कोई?
एकरा नहि पुछलकै तऽ केना
किछु नहि पुछलकै। कहलकै कि से कभी ने कहाँ छली तऽ कहियै दीदीके पास मम्मी पप्पा खाना नहि दै छलै तऽ हम चलि गेलियै मम्मी।
हम्म।
रुपैआ लेलकै हन।
पच्चीस हजार रुपया लिया है, वकील लिया है किससे?
हाँ। बेटावला से।
अच्छा, लड़का वाला से कि लड़की का बयान किसी तरह हम बदलवा दें।
हाँ तऽ हमरा
ये तो बच्ची है, इसको कुछ समझ है नहीं। एक तो इसके साथ एक महीने तक शारीरिक शोषण किया गया, उसके बाद ना उस लड़के को कोई सजा हुई, ना उसके परिवार वाले को सजा हुई। दो से ढाई महीने पहले घर पे पांच लोग आते हैं और पिस्टल की नोक पे, बंदूक की नोक पे एक नाबालिग लड़की को उठा के जबरन अपने साथ लेके चले जाते हैं। परिवार थाना पे जाता है, थाना का चक्कर लगाता है, थाना में आवेदन देता है, लेकिन दो से ढाई महीने बीत जाने के बाद भी थाना उस लड़की को बरामद करने में असफल रहता है। उसके बाद एक खबर चलती है, जो खबर का असर ऐसा पड़ता है जिसके बाद थाना मजबूर हो जाता है और इस लड़की को उस लड़के के चंगुल से मुक्त करा के इसके परिवार को सौंप देता है। लेकिन शर्म करने की बात यह है कि जो लड़का इसके साथ दो से ढाई महीने शोषण किया, उस लड़के को ना कोई सजा होती है, ना उस लड़के के परिवार वाले को कोई सजा होती है। थाना अध्यक्ष महोदय, वकील साहब सारे ऊपर से नीचे तक इसमें बिक चुके हैं, क्योंकि ये मामला कुछ ऐसा है जो आपको हम बताएंगे तो आप भी सोचने पे मजबूर हो जाइएगा। हमारे साथ एक लड़की है जिसकी उम्र महज महज पंद्रह से सोलह साल होगी। दो से ढाई महीने पहले ये वारदात इसके साथ होती है। बाकी सारा चीज़ हम इससे जानते हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
नूतन कुमारी।
दो से ढाई महीने पहले क्या हुआ था वो लड़का जब तुमको घर से उठा के ले गया, किस कैसे हुआ था सब?
ओ लेके बैगनपुर रखलकै मामू।
कब आया था, कैसे आया था, किस तरह से जबरन उठा के ले गया, सो बताओ।
ओ दस बजे रात में
दस बजे रात में लड़का आया था दो महीने पहले तुम्हारे घर पे। कितने लोग के साथ आया था?
पाँच आदमीके।
पांच आदमी के साथ। गोली बंदूक सब लेके आया था?
चार चार आदमीके।
हाँ।
कोई बात नहीं, गोली बंदूक लेके आया था और क्या जबरदस्ती तुमको उठा के ले गया?
हाँ। हाँ। हाँ।
तो उस समय तुम्हारे परिवार वाले सब विरोध किए होंगे, फिर उठा के कहाँ ले गया तुमको?
हाँ। ओ ले गेलै मामूके पास मामूके घर।
हम्म
हुआँ रखलकै फेर ओ अपना भौजाइ यहाँ रखलकै फेर मामूके बेटी यहाँ रखले छलै।
हम्म तो तुम खुशी से तो नहीं गई थी ना उसके साथ, जबरदस्ती ले गया था।
नहीं। हाँ।
जब इसको लेके गया लड़का घर से उठा के ले गया तो आप लोग थाना में कंप्लेन किए?
हाँ सर।
किए।
हाँ।
उसके बाद दो महीने तक इसको रखा।
हाँ दू अढ़ाई महीना पर तब हियाँ हाजिर केलकै हन ने।
अब क्या क्या हुआ दो महीने, कहाँ कहाँ रही, सारा कुछ अच्छा से बताओ।
पहिले पहिले भाभीके नैहरा।
वो लड़का अपनी भाभी के यहाँ तुमको रखाया।
हाँ।
हम्म।
तऽ फेन मामूके बेटी हियाँ।
हम्म।
फेन मामू हियाँ।
मतलब दो ढाई महीने तक तुमको घुमाते रहा और दो ढाई महीने तुम्हारे साथ शोषण किया, गलत काम किया, खुल के बताओ।
हाँ। एक महीना।
एक महीना एक महीना, और उसके बाद भी थाना पुलिस कोई एक्शन नहीं लिया।
हाँ। हाँ। नहीं।
तुम वापस इस जगह पे आई, खुद से भाग के आई कि थाना तुमको छुड़ा के लाया?
थाना अनलकै कल्याणपुर कल्याणपुरसँ छोड़ि देलकै तऽ मम्मी हियाँ हम एलियै।
हम्म मतलब थाना को तुमको खोजने में दो अढ़ाई महीना समय लग गया।
नहि ओ आर नहि खोजलकै लड़काके मम्मी एके बेर कोर्ट पर आके हमरा छोड़ि देलकै। हम बुझलियै कि लड़का लड़की दुनू हाजिर होबै। ओ बोललकै कि लड़का कि हमहूँ चल हमहूँ हाजिर होबौ कोर्ट पर। मगर ओ वकील साहब हमरा लड़काके सामनेमे ओ ओकर मम्मी नहि अनलकै।
हम्म।
हमरा अलगे से अनलकै नहि तऽ लड़को अयतै छलै कोर्ट पर हाजिर होतै छलै।
तुम्हारे साथ एक महीना जो शोषण हुआ, ये सब बात तुम कोर्ट में जज के सामने कही हो?
नहीं।
नहीं कही हो? तो नहीं, तुमसे पूछा भी नहीं कोर्ट में
एकरा नहि पुछलकै तऽ केना
किछु नहि पुछलकै।
कोई? कोर्ट में जब गई तब क्या हुआ? कोर्ट में किस तरह का बयान वहाँ पे हुआ? तुमसे पूछा गया कुछ?
हाँ।
क्या पूछा गया? वकील वाला बात बताओ।
वकील एके उहे बात सिखेलकै ने उहे हम बोल देलियै हमरा।
अच्छा, उसके तरफ से जो वकील आया था तुमको कुछ सिखा दिया? क्या सिखाया?
हाँ। बोललकै कि से कभी ने कहाँ छली तऽ कहियै दीदीके पास मम्मी पापा खाना नहि दै छलै तऽ हम चलि गेलियै मम्मी यहाँ।
हम्म। अब बताइए, ये बेचारी बच्ची पंद्रह सोलह साल इसका उम्र है, दुनियादारी ये नहीं जानती है। लड़के के पक्ष से जो वकील आते हैं इसको बहला फुसला के ये कहते हैं कि तुम जज साहब के सामने कहना कि मेरे माता पिता हमको खाना नहीं देते थे, इसलिए हम भाग के अपनी बहन के यहाँ चले गए थे। लेकिन असलियत आज ये लड़की जब कैमरे के सामने बताई तो सबका रूह कांप गया। क्या लगता है चाची कि लड़का वाला जो था, लड़का वाला का वकील पैसा खाया था लड़का वाला से?
हाँ सर पैसा खेलकै हन पच्चीस हजार रुपैआ लेलकै हन।
पच्चीस हजार रुपया लिया है, वकील लिया है किससे?
हाँ। बेटावला से।
अच्छा, लड़का वाला से कि लड़की का बयान किसी तरह हम बदलवा दें।
हाँ तऽ हमरा दरके कहै कि से अहाँ बेटीके लऽ जाउ दरके कहै किछु किछु दर ककरा सिखबै दरके हमरा पीछे पीछे।
हाँ, मतलब इसके साथ पूरा इसका दिमाग के साथ खिलवाड़ कर दिया अंदर में ले जाके।
हाँ दरके पानि पीबै दरके किछो कहै दरके एकरा जे है मोन है से सिखबै तऽ ई हुआँ कोर्टमे हमे चलि एलियै छोड़िके एकरा हम कहलियै जब हमर बेटी अथी है तऽ हम कोर्टसँ चलि एलियै घुरिके।
हम्म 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 कोई बात नहीं, बोलो।
आ तब ई अथी केलकै आ तऽ हम छोड़िकऽ भागि गेलियै तऽ फेर एकरा सरकारी।
मतलब कोर्ट में जब लड़की गई तो ये तो बच्ची है, इसको कुछ समझ है नहीं। एक तो इसके साथ एक महीने तक शारीरिक शोषण किया गया, उसके बाद ना उस लड़के को कोई सजा हुई ना उसके परिवार वाले को सजा हुई। एक महीने के शोषण से पीड़ित ये लड़की जब कोर्ट में जाती है तो वकील साहब इसको इस तरह से माइंड वॉश कर देते हैं, जो लड़के पक्ष के वकील होते हैं इस लड़की को इस तरह से बहला फुसला देते हैं, कहते हैं कि तुम कह देना कि मेरे साथ कोई शोषण नहीं हुआ है, कोई लड़का हमको लेके नहीं गया था, हम अपने माता पिता से परेशान होकर अपनी बहन के यहाँ भाग गए थे और वजह कि मेरे माता पिता हमको खाना नहीं देते हैं। शर्म आती है ऐसी वकालत पे। और का पता चला है कि लड़के वालों से वो पच्चीस हज़ार रुपया तक घूस खा चुके हैं। अब न जाने इस लड़की को न्याय कब मिलेगा। क्या चाहती हो उस लड़का के ऊपर कोई कार्रवाई हो, जेल हो उसको?
हाँ हाँ।
हाँ, बहुत गलत किया तुम्हारे साथ एक महीना।
हाँ।
अब इस शर्मसार कर देने वाली घटना पे क्या कहा जाए। इस लड़की की उम्र देखिए, पंद्रह सोलह साल इसकी उम्र होगी। फेस ढक के हमें वीडियो लेना पड़ता है कि आगे चल के इसके भविष्य में दिक्कत नहीं हो, उसके शादी विवाह में दिक्कत नहीं हो। मजबूर हो जाते हैं ऐसी खबरें दिखाने को, नहीं तो हमारा भी कोई शौक नहीं करता है कि इस तरह का दर्द आपके सामने पेश करे। बाकी इस शर्मसार कर देने वाली घटना के बारे में आप तमाम लोगों का क्या सोचना है, ऐसी भ्रष्ट वकालत और ऐसी भ्रष्ट व्यवस्थाओं के बारे में आपका क्या सोचना है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे। जय हिंद।